नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं VkTull channel Vishnu ji के साथ। दोस्तों कैसे हैं आप सब, उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि घर बैठे आप कैसे बिजनेस शुरू कर सकते हैं, वो भी गांव में रहते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो इसी टॉपिक पे है। तो दोस्तों आपसे मैं सबसे पहले रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि आप हमारे अगर वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। और इसी तरह के गाँव में अगर आप रहते हैं तो इस प्रकार का मैं वीडियो बनाता हूँ कि आप गाँव में रहकर बिजनेस कर सकते हैं, छोटा हो या बड़ा, किस तरह से आप कर सकते हैं, क्या क्या बिजनेस है। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको इसी बारे में बताता रहता हूँ। तो दोस्तों आज का वीडियो भी इसी टॉपिक पे है कि घर बैठे आप कैसे बिजनेस कर सकते हैं, वो भी गांव में रह करके। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों घर बैठे कई प्रकार के बिजनेस किया जा सकता है, लेकिन अगर आप गांव में रहते हैं तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं अनाज के बिजनेस के बारे में। जी हाँ मेरे दोस्तों, घर बैठे आप अनाज का बिजनेस कैसे कर सकते हैं। तो जाहिर सी बात है, अगर आप गांव में रहते हैं तो थोड़ा बहुत आपका खेत या ज़मीन होगा ही, आप छोटे किसान तो ज़रूर ही होंगे, अगर बड़े किसान नहीं होंगे तो। दोस्तों आपको बिजनेस करना है अनाज का, तो उसके बारे में आपको बता देता हूँ। सिंपल सी बात है कि जिस जिस मौसम का, जिस सीजन में जिस जो अनाज खेत में निकलता है दोस्तों, आपको उसी को खरीद करके रखना है। और वैसे बाज़ार में उसका भाव आने पर, मतलब ज़्यादा रेट, जब बाज़ार में उसका मांग बढ़ जाता है तो उसका रेट भी बढ़ जाता है। और दोस्तों आपको स्टॉक करके उसको बेच देना है। दोस्तों ये सिंपल सा तरीका है और आप आसान तरीके से गांव में रह करके घर बैठे बिजनेस कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों आपको किसानों से संपर्क करना पड़ेगा, तभी आप अनाज खरीद सकते हैं। और आप जब उसका बाज़ार में उसका मांग बढ़ जाए तो आप उसको उचित कीमत पर बेच सकते हैं, मतलब अच्छे दाम में उसको बेचकर मुनाफा कमा सकते हैं। और दोस्तों अनाज इस हिसाब से आप खरीद सकते हैं, स्टॉक करें कि आपका अगर बेचते हैं तो पूरे साल, मतलब पूरे साल का खरीदारी कर लें, ताकि आपको कम ना पड़ जाए, आपका बिजनेस रुक न जाए। तो इस कारण से दोस्तों मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताता हूं कि अगर आप बिजनेस करना चाहते हैं घर बैठे तो ये भी एक तरीका है अनाज का बिजनेस का। और दोस्तों आप आसानी से गाँव में रह करके इस बिजनेस को कर सकते हैं, वो भी घर पर रह करके। तो दोस्तों आज के वीडियो में मिलते हैं इतना ही, फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।